हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा और रेखा द indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए instant dhokla recipe लेकर के आए हैं। sooji besan dhokla बनाने में बहुत ही आसान है और dhokla तो सभी का बहुत फेवरेट होता है। और सबसे बड़ी बात यह, घर में रखे सामान से हम इसको पंद्रह मिनट में बना के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आइए sooji besan dhokla बनाना स्टार्ट करते हैं। dhokla बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक कटोरी सूजी और आधा कप बेसन। आप यहाँ पे मेजरमेंट के लिए कोई भी कप, कटोरी या ग्लास यूज में ले सकते हैं। हमने यहाँ पे कटोरी ली है। सबसे पहले हम सूजी और बेसन को एक बड़े बाउल में डाल लेंगे। sooji besan dhokla बनाने के लिए हमने लिया है एक कटोरी दही। दही चार पाँच दिन पुराना है, खट्टा है। हम इसमें पानी मिला करके इसको पतला कर लेंगे क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा खट्टा दही भी नहीं चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा खट्टा पसंद करते हैं तो डायरेक्ट दही को डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे दही की छाछ बना के तैयार की हुई है। देखिए, मैंने दही की छाछ बना के तैयार कर ली है। थोड़ा थोड़ा करके हम sooji बेसन के अंदर दही को डाल देंगे। एक चीज़ का ध्यान रखें, घोल बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। ढोकले का घोल बनाते समय आप एक चीज़ का विशेष ध्यान रखें कि डायरेक्शन चेंज ना करें, इसको एक ही साइड में इस तरह से मिलाएं, चाहे आप स्पैचुला से मिलाएं या किसी चम्मच से मिलाएं। हमने यहाँ पे एक कटोरी छाछ ली थी, यानी कि एक कटोरी पतला किया हुआ हमने दही लिया था, पूरा हमने डाल दिया है। पानी हमने इसमें नहीं डाला है क्योंकि पानी हम ऑलरेडी दही में डाल चुके थे। बैटर अभी काफ़ी गाढ़ा है, अगर आप चाहें तो इसमें दही डाल लें या नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं। लगभग चार से पाँच चम्मच के आसपास हम नॉर्मल पानी डाल रहे हैं। देखिए, बहुत बढ़िया से हमने घोल तैयार कर लिया है। dhokla बनाने के लिए बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। आइए अब हम मसाले डालना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ले रहे हैं छोटा आधा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हैं तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। दो पिंच के आसपास हम हींग डाल देंगे। यहाँ पे हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक हरी मिर्च का पेस्ट बना के तैयार किया हुआ है। इस पेस्ट को भी हम ढोकले के बैटर में डाल देंगे और साथ ही हम डाल देंगे एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल डालने से dhokla बहुत सॉफ्ट बनता है और थोड़ा शाइनी भी बनता है। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। देखिए, हमने डायरेक्शन बिल्कुल भी चेंज नहीं किया है। ढोकले का बैटर हमने एक ही साइड में घुमा करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं ढोकले का गोल एकदम गाढ़ा है, हमने बिल्कुल भी पतला नहीं किया है। घर में सूजी और बेसन का dhokla बनाने का सबसे आसान तरीका है। आप जब मन में आए तब पंद्रह मिनट में dhokla बना के तैयार कर सकते हैं। अब हम पाँच मिनट के लिए बैटर को साइड में रख देंगे। dhokla बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक एल्यूमिनियम का टिन। अगर आपके पास में एल्यूमिनियम का टिन नहीं है तो आप कोई भी किनारे की थाली ले सकते हैं या केक मोल्ड ले सकते हैं। सबसे पहले हम इसमें ग्रीस कर लेंगे।
ऑयल को बहुत अच्छी तरह से हम इसमें सब तरफ़ फैला लेंगे। sooji besan ka dhokla बनाने के लिए बैटर भी रेडी है, टिन भी रेडी है। आइए अब हम फटाफट से कढ़ाई रेडी कर लेते हैं, क्योंकि आज हम स्टीमर में नहीं बनाएँगे, आज हम dhokla कढ़ाई में बनाएँगे। sooji besan dhokla बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक एल्यूमिनियम की कढ़ाई, थोड़े बड़े साइज़ की है और मोटी भी है। सबसे पहले हम कढ़ाई में पानी डाल देंगे। लगभग एक लीटर के आसपास हमने पानी डाल दिया है। देखिए पानी गर्म होने लग गया है। हम यहाँ पे डाल देंगे एक नींबू का टुकड़ा। नींबू का टुकड़ा डालने से एल्यूमिनियम की कढ़ाई जब हम पानी बॉईल करते हैं तो काली नहीं होती है। साथ ही हमने लगा दिया एक स्टैंड और हम इस पर लगा देंगे ढक्कन। देखिए हमने ढक्कन भी लगा दिया है। अब पानी को अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए ढोकले का बैटर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है और जो हमने पानी और छाछ इसमें मिलाई थी वो एकदम परफेक्ट है। हमने sooji में इस हिसाब से डाला था पानी कि sooji पानी को एब्जॉर्ब कर ले, बैटर हमारा गाढ़ा नहीं हो। अब हमने लिया है यहाँ पे एक इनो का सैशे, इसको हम काट लेंगे और बैटर में डाल देंगे। जब भी इनो डालें तो एक दो चम्मच पानी डालें और फिर उसके बाद ही इनो को मिक्स करें। अब फटाफट से बैटर के अंदर हम इनो को मिक्स कर देंगे। इनो डालने के बाद में बैटर कितना फ्लफी हो गया है, कितना सॉफ्ट हो गया है। आइए अब हम फटाफट से dhokla बैटर को तैयार किए हुए टिन में ट्रांसफ़र कर देते हैं। इनो डालने के बाद में हमें dhokla बैटर को बहुत ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना है, बस फटाफट से मोल्ड में डाल करके और कढ़ाई में रख देना है। देखिए पानी भी बॉईल होने लग गया है। अब हम तैयार किए हुए टिन को कढ़ाई में रख देंगे और ढक्कन लगा देंगे। अब दो मिनट के लिए हमें गैस के फ्लेम को हाई रखना है। दो मिनट के बाद में हम गैस के फ्लेम को लो मीडियम कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस के फ्लेम को लो मीडियम कर देंगे। पंद्रह मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। आइए लिड को हटा करके ढोकले को चेक कर लेते हैं। देखिए कितना सुंदर dhokla बनके तैयार हुआ है। अब हम एक टूथपिक लेंगे और सेंटर में इसको डाल करके इस तरह से चेक कर लेंगे। देखिए बिल्कुल बढ़िया से टूथपिक निकल के आई है। इसका मतलब dhokla बहुत अच्छी तरह से पक चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और ढोकले को ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक dhokla ठंडा हो रहा है तब तक आइए हम तड़का तैयार कर लेते हैं। तड़का तैयार करने के लिए हमने लिया है एक तड़का पैन। इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम डाल देंगे एक चम्मच के आसपास राई के दाने, एक छोटा चम्मच तिल। हमने यहाँ पे थोड़ा सा करी पत्ता तोड़ करके धो करके रखा है, इसको भी हम डाल देंगे। हमने यहाँ पे दो हरी मिर्च काट के रखी हैं, ये भी हमने डाल दी हैं। आप छोटा या बड़ा जैसा चाहें वैसा काट सकते हैं। हरी मिर्च और करी पत्ते को अच्छी तरह से पका लेंगे। करी पत्ते का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। हरी मिर्च और करी पत्ता बहुत अच्छे से पक चुका है। अब हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। लगभग दो चम्मच के आसपास हम पानी डाल रहे हैं।
sooji और besan के ढोकले के लिए तड़का बिल्कुल रेडी है। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और तड़के को साइड में रख देंगे। sooji besan का dhokla ठंडा भी हो चुका है, किनारे लूज कर लेंगे। अब एक से दो बार टैप कर लेंगे। अब एक प्लेट लेंगे और इसको इस तरह से इस पर उल्टा ढक देंगे। और ये देखिए, इसको हम इस तरह से पलट देंगे ताकि जो तैयार किया हुआ dhokla है वो प्लेट में आ जाए। देखिए कितना सुंदर dhokla बनके तैयार हुआ है, बिल्कुल भी चिपका नहीं है। अब आप जैसा शेप चाहें उस शेप में आप पीसेस कट कर सकते हैं। हम स्क्वायर शेप में ही पीस कट कर रहे हैं। और आप देख सकते हैं जाली भी कितने अच्छे से बन के आई है। देखिए कितना सॉफ्ट dhokla बन के तैयार हुआ है और हमने पीसेस भी कट कर लिए हैं। तैयार किए हुए तड़के को हम ढोकले के ऊपर इस तरह से फैला देंगे। सारा तड़का हमने ढोकले के ऊपर डाल दिया है। अब आपको पीस निकाल के दिखाते हैं कितना सुंदर dhokla बनके तैयार हुआ है, कितना स्पॉन्जी भी है। तो फ्रेंड्स आइए फटाफट से गर्मा-गर्म जालीदार ढोकले को सर्व कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, गर्मा-गर्म dhokla हमने सर्व भी कर दिया है। लुकिंग में कितना बढ़िया और कितना सुंदर लग रहा है। यकीन मानिए जितना सुंदर है उतना टेस्टी भी है। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you, thank you so much. Have a nice day.